हेलो बच्चों, मैं आपका Lalit sir. आज आप लोगों को बेटा जानना है एपीस्टेटिक जीन। That means what do you mean by epistatic gene. बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान। तो ध्यान से देखिए बेटा, एपीस्टेटिक जीन का मतलब क्या होता है। देखिए, जब एक जीन अपने साथ वाले जीन के लक्षणों को क्या कर देता है, दबा देता है। कहने का मतलब यह है कि मान लीजिए दो व्यक्ति हैं और दो व्यक्ति में एक व्यक्ति क्या है, अपने को बहुत पावरफुल समझता है और दूसरा बिल्कुल नॉर्मल व्यक्ति है कोई। तो ये जो बहुत पावरफुल व्यक्ति है ना, इसके, इसकी, इसकी चीज़ों को, इसके मैटर को क्या कर दे, दबा दे। मतलब इसको क्या कर दे, बिल्कुल कमज़ोर कर दे, इसको दबा दे। तो भैया जब इसको कोई दबा देगा तो क्या ये उठ नहीं पाएगा? व्यक्ति बिल्कुल दब जाएगा, भैया बहुत परेशान कर रहे हैं, बड़े आदमी हैं, इनका बड़ा मैटर है, तो ये बहुत परेशान इनको कर रहे हैं, तो ये ऑटोमेटिक आदमी दब जाएगा, झुक जाएगा। तो ध्यान से देखिएगा, ये बहुत ही आसानी से झुक जाएगा, इसकी चीज़ें ओपन नहीं हो पाएंगी। तो वही इस मैटर में बताया गया है एपीस्टेटिक जीन में कि जब एक जीन अपने साथ वाले, भैया देखिए गरीबों को सभी दबाते हैं, लेकिन ध्यान से देखिएगा नेचर इस चीज़ को, देखिए इस दुनिया को छोड़ करके एक दुनिया और है जिसको हम लोग समझते नहीं, जिसको बोलते हैं नेचर। तो ध्यान से देखिएगा यहाँ पर क्या बताया गया है, यहाँ पर बताया गया एपीस्टेटिक जीन में कि एक जीन जो अपने साथ वाले जीन के लक्षणों को निर्धारित नहीं होने देता, अर्थात उसको दबा देता है, तो बस यही प्रक्रिया एपीस्टेटिक जीन कहलाती है। आज समझ में आई कि नहीं? मैंने आप लोगों को क्या बताया, मान लीजिए यहाँ पर एक जीन है, यहाँ पर एक जीन मान लीजिए आप क्या, ये बी, ये एक बी जीन है और इसके साथ में मान लीजिए आई जीन है। अब आई जीन जो है इस बी जीन को क्या कर दे, इसको दबा दे, अर्थात इसको निर्धारित ना होने दे। तो कुल मिलाकर के जब इसको निर्धारित नहीं होने देगा तो यही प्रक्रिया कहलाएगी क्या, एपीस्टेटिक जीन। यानी एक जीन ने अपने साथ वाले दूसरे जीन के लक्षणों को दबा दिया, अर्थात उसको निर्धारित नहीं होने दिया, तो इस प्रक्रिया को कहते हैं क्या, एपीस्टेटिक जीन। बात समझिएगा। तो यहां पर लिखा हुआ है जब एक जीन अपने साथ वाले जीन को निर्धारित नहीं होने देता तो उसे एपीस्टेटिक जीन कहते हैं। एक बात मुझे यहां पर याद आ गई, वैसे किसी ने सही कहा है, देखिए किसी को, किसी कमजोर व्यक्ति को दबाना नहीं चाहिए, ये नियम है, बिल्कुल गलत कार्य है। अगर किसी के लक्षणों को या किसी को दबा दें या पड़ोसी को बिल्कुल समझते हैं भैया बहुत गरीब आदमी, इसको चलो दबा दिया जाए, ये बिल्कुल गलत है। ना जाने किसका कसूर है, ना जाने किसका कसूर है, इंसान तो इंसानियत में चूर है, और छोटे आदमी की यहाँ कोई कदर नहीं है, और बड़ा आदमी अपनी केवल बड़प्पन में चूर है। तो आइए बेटा ध्यान देते हैं, ये तो खैर आप लोगों को ऐसे मैंने बता दिया है, बाकी यहाँ पे क्या मैंने आप लोगों को बताया है कि जब एक जोड़ी जीन जो है, दैट मीन्स या एक जीन जब दूसरे जीन को दबा देता है, तो ध्यान से देखिएगा इसका उदाहरण क्या होगा। कहीं ना कहीं यहाँ पर यह बताया गया है जो कुत्ते होते हैं, दैट मीन्स जो डॉग होते हैं, इन कुत्तों के बालों के रंग के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया है, मेंशन किया गया है। तो आइए ध्यान देते हैं बेटा। मान लीजिए यहाँ पर कैपिटल बी कैप, ये कैपिटल बी है, तो ये किसके लिए भैया है? तो ये कहीं ना कहीं कुत्ते के काले रंग के लिए उत्तरदायी है। ये जीन किसके लिए है? तो कुत्ते के काले रंग के लिए। ध्यान से देखिएगा, कुत्ते के काले रंग के लिए है ये। ये जीन कुत्ते के काले रंग के लिए है। और यहाँ पर स्मॉल बी ये किसके लिए है? तो ये कुत्ते के भूरे रंग के लिए है। ध्यान से देखिएगा, ये कुत्ते के किसके रंग के लिए है भैया? भूरे रंग के लिए है। अगला मैटर हमारा आ रहा है कैपिटल आई। आप कैपिटल आई को जरा ध्यान से देखिएगा, कैपिटल आई को, तो कैपिटल आई को हम बोलते हैं एपीस्टेटिक जीन। क्या बोलते हैं इसको? कैपिटल आई को हम बोलते हैं एपीस्टेटिक जीन, एपीस्टेटिक जीन। ध्यान से देखिएगा बेटा, यहाँ पे इसको बोलते हैं एपीस्टेटिक जीन। और यहाँ पर होता है एक स्मॉल आई, इसको हम क्या बोलते हैं? निष्क्रिय जीन। इसको क्या बोलते हैं? इसको हम कहते हैं भैया निष्क्रिय जीन है ये। ये कैसा जीन है? निष्क्रिय जीन। तो इसका तो कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर मैंने बताया कि जो कैपिटल बी है वो कुत्ते के काले रंग के लिए, डॉग के जो ब्लैक रंग के लिए उत्तरदायी है। स्मॉल बी ये कहीं ना कहीं डॉग के भूरे रंग के लिए उत्तरदायी, दैट मीन्स उसके बालों की मैं चर्चा कर रहा हूँ यहाँ पर। तो कुत्ते के काले रंग के लिए, दैट मीन्स उसके बाल का जो रंग होगा, कुत्ते के जो बाल का रंग होगा कैसा होगा बेटा? वो कहीं ना कहीं ब्लैक होगा। तो ध्यान से देखिए, यहाँ पर बताया गया है कि एक जीन जो है अपने साथी यानी अपने साथ वाले जीन को क्या कर देगा? दबा देगा। मान लीजिए यहाँ पर एक जोड़ी जीन है ये कैपिटल बी और कैपिटल बी, तो कहीं ना कहीं ये ब्लैक यानी कि कुत्ते के काले यानी कुत्ते के जो बाल हैं वो काले रंग के लिए उत्तरदायी है। और यहाँ पर आ गया एपिस्टेटिक जीन कैपिटल आई और कैपिटल आई। अब ये जीन जो है इस वाले जीन को क्या कर देगा? इसको दबा देगा, इसको दबा देगा, अर्थात इसको निर्धारित नहीं होने देगा। इसको क्या, क्या नहीं होने देगा बेटा? इसको निर्धारित नहीं होने देगा, कहीं ना कहीं प्रकट नहीं होने देगा, इसको निर्धारित नहीं होने देगा, या फिर हम इसको कह सकते हैं प्रकट नहीं होने देगा। तो कुल मिलाकर के आप ध्यान से देखिएगा, या तो इसको दबा देगा या निर्धारित नहीं होने देगा या प्रकट नहीं होने देगा, तीनों का मेंशन, तीनों का मीनिंग एक है। तो कुल मिलाकर के अब आप मुझे बताइए, यहाँ पर कहीं ना कहीं जो डॉग है उसका जो कलर है इस जीन का, कहीं ना कहीं कुत्ते का जो बालों का रंग है, ये जो capital B capital B gene है, ये काले रंग के लिए है। तो कहने का मतलब जब एपीस्टेटिक जीन आई आई जो है यानी कि बी वाले जीन को दबा देगा तो कुल मिलाकर के इसका जो रंग है वो निर्धारित नहीं होने पाएगा, इसका ये लक्षण उत्पन्न नहीं होने पाएगा। जब ये एपीस्टेटिक जीन इसको दबा देगा, इसका लक्षण उत्पन्न नहीं हो पाएगा, तो यहाँ पर भैया कोई रंगीन मैटर उत्पन्न ही नहीं होगा, अर्थात वो अपने आप क्या हो जाएगा, दब जाएगा। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर जो डॉग है उस डॉग का रंग किस तरीके का हो जाएगा, दैट मीन्स वो रंगहीन हो जाएगा। और रंगहीन का मतलब होता है क्या भैया, सफ़ेद। यहाँ से कई बार कंपटीशन में क्वेश्चन पूछा गया है कि जो कुत्ते का रंग होगा वो कैसा हो जाएगा, सफ़ेद हो जाएगा। तो यही मेथड, यही प्रक्रिया, यही ट्रिक एपीस्टेटिक जीन कहलाती है। तो यहाँ से कई बार बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, कई बार क्वेश्चन यहाँ से बेटा कंपटीशन में भी पूछा गया है। तो कुल मिलाकर के यहाँ से कंपटीशन से क्वेश्चन बनता है। तो ध्यान से देखिएगा बेटा कि कैपिटल बी कैपिटल बी जो काले रंग के लिए होता है कहीं ना कहीं, और आई कैपिटल आई और कैपिटल आई जो एपीस्टेटिक जीन होता है, ये कहीं ना कहीं capital B capital B gene को जो है जो है दबा देता है। तो यहाँ पर जब इसके जीन को दबा देगा तो कुल मिलाकर के यहाँ पर कोई रंगीन संरचना अर्थात जो डॉग का जो रंग है वो ब्लैक ना होकर के पूरी तरीके से सफ़ेद हो जाता है। तो प्लीज़ बेटा आज बस इतना ही इस वीडियो में।